Hello everyone, you are welcome to Best Notes Tutorials. You are with Kaushik और आज हम तैयार कर रहे हैं William Wordsworth को। तो इसमें हम William Wordsworth की लाइफ एंड करियर और सारे जितने भी नोट्स William Wordsworth से रिलेटेड हो सकते हैं सारे देखने वाले हैं। तो बिल्कुल बने रहिए एक एक घंटे इस वीडियो के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो William Wordsworth जो थे वो आपके सेकंड बेटे थे अपने पेरेंट्स के और वो थे अपने फाइव जो चिल्ड्रन थे उनमें से second. He was born on April seven in 1770। तो सेवनटीन सेवेंटी में उनका जन्म हुआ था और Cockermouth in Cumberland. His mother died when he was eight years old. जब उनकी सिर्फ एज कितनी थी, एट ईयर्स, आठ साल उनकी एज थी और उनकी मदर की डेथ हो गई थी। उनके फादर की जो डेथ हुई थी जब वो फोर्टीन ईयर्स के थे, सिर्फ चौदह साल के थे। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पर आठ साल के थे और जब वो चौदह साल के थे उनके फादर की भी डेथ हो गई थी। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स हैं। His early education started from 1778 in a grammar school. तो आप लोगों को मैं बता दूं कि जो ग्रामर स्कूल होते थे ये एक्चुअल में वहाँ के, जिस तरह यहाँ पर कुछ गवर्नमेंट स्कूल होते हैं वहाँ पर उन गवर्नमेंट स्कूल्स को इंग्लैंड में ग्रामर स्कूल बोला जाता था। एट वॉक्स हेड, तो वो जगह थी Walks Head. Later he he went to Saint John's College Cambridge in 1787। तो 1787 में वो गए हैं कहाँ, जॉन जॉन्स कॉलेज कैम्ब्रिज में। In 1790 he went on a walking tour to tour of France, Italy and Switzerland. ये बहुत इंपॉर्टेंट uh, चीज़ है उनकी लाइफ में कि वो कहाँ कहाँ गए थे, फ्रेंच, इटली एंड स्विट्जरलैंड। तो आप इसे सिंपली फिस, इससे आप याद रख सकते हैं इसे, ठीक है। अब जब वो गए थे कहाँ, फ्रेंच, जब वो फ्रांस गए थे, ऑलराइट, तो वहाँ पर वो फ्रेंच रेवोल्यूशन से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए थे, इन्फ्लुएंस हुए थे और वहाँ पर जो उनकी स्पिरिट थी वो बन गई थी revolutionary spirit. Alright, so he was greatly influenced by that. अब फ्रेंच में क्या हुआ कि फ्रेंच में जब वो गए तो उन्हें एक फ्रेंच गर्ल से उन्हें प्यार हो गया वहाँ पर और उसका नाम था एनेट वैलन। तो जो एनेट वैलन थी वो एक रॉयलिस्ट थी, ध्यान रखिए रॉयलिस्ट थी। और जो अगर हम William Wordsworth की बात करें तो उन्होंने उससे शादी तो नहीं की, he did not marry her but she bore him a daughter. उनकी एक बेटी होती है, उसका नाम है कैरोलिन। अब यहाँ से आगे हमें याद रखना है कि जो कैरोलिन है उसके लिए उन्होंने एक पोएम लिखी थी और वो कब पब्लिश हुई थी।
So his love affairs reflected in the poem in 1804। तो उन्होंने लिखी थी ये पोएम 1804 में, और पोएम का जो नाम है वो है आपका वाड्रेकोर एंड जूलिया। तो वाड्रेकोर एंड जूलिया उन्होंने कैरोलिन के लिए लिखी थी। कैरोलिन उनकी बेटी है जो कि एनेट वैलिन, एडनेट वैलिन के साथ में उनके हुई थी और वो फ्रेंच में मिली थी। ऑलराइट, ये आपका रिवीजन हो गया। अब बात करते हैं कि ये जो कंपोज किया गया था और पब्लिश जो कंपोज हुई थी, लिखी गई थी 1804 में और 1820 में इसको पब्लिश किया गया था। और ये हुई थी आपके प्रिलूड बुक 9, प्रिलूड की, अ, जो 14 बुक्स थी, पहले ये 13 पब्लिश हुई थी, बाद में 14 हुई थी। तो जो 14 है उसमें जो 9th बुक है उसमें ये पोएम आप लोगों की पब्लिश हुई थी। Wordsworth met S T Coleridge in 1796। अब आपको जो डेट है, जो ईयर है, वो किस तरह से याद रखनी हो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि जो 1798 है, होपफुली कि आप लोग जो भी लिटरेचर के स्टूडेंट होते हैं 1798 उन्हें अच्छे से याद रहता है। तो जब भी आप, अ, किसी राइटर के कोई एज या ईयर आप लोगों को याद करने होते हैं तो आप एक बेस ईयर उस राइटर से रिलेटेड याद रख लीजिए। जैसे 1798 हम वर्ड्सवर्थ से रिलेटेड याद रख लेंगे। अब देखिए इसमें से अगर हम, अ, करें 2 माइनस कर देते हैं, ऑलराइट, तो अगर हम इसमें माइनस टू करते हैं तो हमें मिलेगा 1796। तो 1796 में उन्हें एस टी कॉलरिज मिले थे। अब यहाँ पर उन्होंने, अ, जो सेकंड है 1798 हो गया, अगर हम प्लस वन करते हैं तो हमें मिलता है 1799। He settled in towns in Grasmere, तो चले गए ग्रेसमियर। ग्रेसमियर में, अ, अभी हमें आगे जाके पता चलेगा कि जो ग्रेसमियर में उनका कॉटेज है उसका नाम है डव कॉटेज। ऑलराइट, तो वो seventeen ninety nine, 1799 में गए थे ग्रेसमियर। जैसे कोई भी टीजीटी या पीजीटी का कोई भी एग्जाम होता है तो उसमें एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जाननी कि ये फैक्ट बेस्ड होता है। यहाँ पे हमें कोई चीज़ अगर समझ ना भी आ रही हो लेकिन फैक्ट अगर हमें याद है, सीरीज वाइज भी हमें याद है, तो हम अच्छे मार्क्स गेन कर लेते हैं। अब चलते हैं आगे। तो आपको याद होगा कि 1798 अब माइनस टू करेंगे तो उन्हें 96 में एस टी कॉलरिज मिले थे, प्लस वन करेंगे तो 1799 में वो ग्रेसमेयर चले गए थे। यहाँ पर आता है अगला प्लस फोर, ओके, प्लस फोर, अ, में जब 1802 था, ही मैरिड मैरी हचिनसन, वो मैरी हचिनसन के साथ में उनकी शादी हुई थी। तो अब देखिए 1798 से अगर हम 4 प्लस करेंगे तो उनको उनकी शादी हो रही है मैरी हचिनसन से। And started to live along with his devoted sister. अब उनकी सिस्टर कौन है? डोरोथी। अब वो कहाँ रह रहे हैं? ग्रेसमियर में रह रहे हैं। बिल्कुल स्टोरी की तरह इसे याद रखिए। Later he shifted to Rydal Mount Ambleside. तो बाद में कहाँ चले गए? रैम्बल, राइडल माउंट में गए थे, Ambleside, where he lived for maximum time. और यहीं उन्होंने अपनी ज़िंदगी का काफ़ी सारा टाइम बिताया था। Both places belong to Lake District, ये दोनों के दोनों जो थे वो लेक डिस्ट्रिक्ट में थे। और लेक डिस्ट्रिक्ट में थ्री पोइट्स यूजुअली काउंट किए जाते हैं। वर्ड्सवर्थ, इन्हें लेक पोइट भी बोला जाता है, Wordsworth, Coleridge and Southey. Okay, the house of Wordsworth in Grasmere जो मैंने अभी आपको बताया उसका नाम है डव कॉटेज। ओके, जो उनका कॉटेज था वहाँ पर, उस कॉटेज का नाम है डव कॉटेज। यहाँ पर क्या है, एक और चीज़ है जहाँ पे कंफ्यूजन होता है, Coleridge belong being Dorothy and William Wordsworth. यहाँ पे एक आता है क्वेश्चन की three person with one soul. Okay, three person with one soul, Wordsworth ने इस कंपनी को कहा था, इस ग्रुप को कहा था कि three soul, three person with one soul. ठीक है, तो यहाँ पे जो तीन थे वो कौन-कौन थे, तो यूजुअली जो कंफ्यूजन होता है वो हो जाता है वर्ड्सवर्थ, साउदी एंड कॉलरिज के साथ। बट यहाँ पर जो वर्ड्सवर्थ है वो बात कर रहे हैं कॉलरिज, डोरोथी और खुद William Wordsworth के बारे में। ऑलराइट, नॉट दीज थ्री, ये तीन को हम लेक पोइट कहते हैं जो लेक डिस्ट्रिक्ट में रहते थे। साउदीज डेथ इन 1843, जब 1843 में वर्ड साउदी की डेथ हो जाती है तो उन, उनको मिल जाती है लॉरेटशिप। तो ध्यान रखिए कि हमें पता है कि जो 1850 है उसमें डेथ होती है किसकी, वर्ड्सवर्थ की, तो उससे माइनस सेवन हम करेंगे। ऑलराइट, तो मैंने कहा है कि जो ईयर्स है मैं तो इसी तरीके से याद करता हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा आप याद रख सकते हैं। आपको बेस जो है कुछ ईयर्स आप लोगों को याद रखने होते हैं। अगर आपको पूरे एक सौ साल का ड्यूरेशन अगर आप लोगों को याद रखना है, okay, from like 1700 to 1800 इसके बीच में, ऑलराइट, तो इसके बीच में आप क्या करिए कि लगभग ten to fifteen, ten to fifteen कुछ बेस ईयर्स बना लीजिए। जैसे आप लोगों को पता है कि कुछ चीज़ें हमें ऑलरेडी याद हो जाती है। यहीं पर हम बात करें तो हमें ये ज़्यादातर सभी को पता होता है कि 1850 में डेथ हो गई थी उनकी और 1798 जो है आपका ये लिरिकल बैलेड्स का पब्लिकेशन डेट है। तो इस तरह से काफ़ी सारी चीज़ें याद हो जाती हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। सेवनटीन एटीन फोर्टी थ्री, तो कितने सात साल पहले किसकी डेथ के, खुद की डेथ के उन्हें मिली थी laureateship and remain till the death, और वो अपनी डेथ तक बने रहे। He died on Saint George Day in 1850 and was buried in Grasmere churchyard. और जो चर्च यार्ड होता है, जो ग्रेव यार्ड में उनको वहाँ पर दफनाया गया था। From his childhood Wordsworth was inspired by the work of Fielding, Donne, Quixote and Cervantes and Swift. तो उनकी लाइफ पे जो हम कहें इन्फ्लुएंस था वो इन चारों का बहुत ज़्यादा था।
यहाँ पर आगे चलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये आप लोगों का एक टॉपिक है, पॉइंट है कि वो टॉरी से बिलोंग करते थे। ओके, तो ये ग्रुप टॉरी एंड विग क्या थे? Okay, so Whig and Tory कौन थे? टॉरी थे आपके रॉयलिस्ट, जैसे मैंने कहा था आपको कि फ्रेंच गर्ल जो पीछे एनेट वेलन थी वो क्या थी, वो भी एक रॉयलिस्ट थी। रॉयलिस्ट का मतलब होता है कि जो किंग को मानने वाला होगा, ठीक है। तो एक किंग को मानने वाले थे, एक पार्लियामेंट को मानने वाले थे। जो पार्लियामेंट वाले थे वो थे विग, और जो वर्ड्सवर्थ थे वो टॉरी थे। ओके, वो मानते थे कि किंग को होना चाहिए, पार्लियामेंट को नहीं होना चाहिए। और जो इन्फ्लुएंस थे the by the political justice of Godwin, इस बुक से वो काफ़ी इन्फ्लुएंस भी थे अपनी लाइफ में। वर्ड्सवर्थ के पॉलिटिकल करियर के बारे में बात करें तो उसे यूजुअली चार पीरियड में बांटा जाता है। और जब भी हम बात करते हैं किसी राइटर की राइटिंग पीरियड की, तो जो फर्स्ट पीरियड होता है वो हमेशा इमेच्योर राइटिंग का होता है, ये आपको याद रखना है। ओके, उसके बाद आप देख सकते हैं कि जो सेकंड है वो है ऑफ ग्लूम, उदासी भरा, and third is glorious decade. वहाँ पर उन्होंने अपने सबसे बेहतरीन जो रचनाएं की और पोएम्स लिखी वो ग्लोरियस डिकेड में है। And the next is of decline, जब उनका जो पोएटिक करियर था वो बिल्कुल डिक्लाइन होने, होना शुरू हो गया था। So the first one is uh, 1793 to 1797, it is early period and immature writing, and 1798 to 1805 the period of gloom, and 1806 to 1814 the dominant period or the glorious decade, and the sixth one is, sorry, uh, it is fourth actually, all right, so it will be fourth, uh, eighteen, uh, 1815 to 1850, the period of decline. And यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ याद रखनी है कि जो उनकी पोएम है एक्सकर्सन, उसके बाद वर्ड्सवर्थ का जो पोएटिक जीनियस था became to decline. Decline means होता है नीचे आना। ओके, अब अगर हम वर्ड्सवर्थ के कुछ इंपॉर्टेंट पोएम्स को देखें तो वो ये लिस्ट है। और अगर आप लेक्चर की तैयारी कर रहे हैं या TGT pgt आ, किसी स्टेट की कर रहे हैं या सेंट्रल गवर्नमेंट की कर रहे हैं तो इन्हें पूरा आप लोगों को रटना है। आप लोग एक बार देख लेते हैं उनकी जो पोएम्स हैं, उसके बाद हम वन बाय वन इनको डिस्कस करेंगे। तो ये है आपकी the evening walk poem, poems of Wordsworth. We have seen that first poem of Wordsworth the evening walk, याद रखिए इसको। फर्स्ट पोएम कौन है आपकी, कौन सी है? द इवनिंग वॉक है। Sonnet on the sonnet and scald not, Michael pastoral poem, इसे हम डिटेल में हम नीचे पढ़ने वाले हैं। इसके बाद the descriptive sketches, excursion, excursion आप लोगों को याद होगा कि ये जो था 1814 के बाद उनका जो पीरियड ऑफ डिक्लाइन हुआ था वो शुरू हो चुका था यहाँ से। लिरिकल बैलेड बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉलरिज के साथ मिलकर लिखी थी। अब आपको क्वेश्चन है ये है कि कॉलरिज से वो कब मिले थे, तो आपको याद होना चाहिए कि 1798 माइनस टू, तो वो आए मिले थे 96 में। ओके, और 1800 और 1802 में हुआ था। एटीन वन, 1800 में जब लिरिकल बैलेड्स आया था तो उन्होंने अपनी एक थ्योरी भी दी थी साथ में लिरिकल बैलेड्स के साथ, और जिसकी वजह से कॉलरिज से उनका थोड़ा बहुत मतभेद भी हो गए थे। आगे चलते हैं, टू मिल्टन उन्होंने लिखा था lines written in early spring, up to the Westminster Bridge and the world is too much with us, बहुत ही अच्छी पोएम है। Fountain, the river Duddon, lines written above Tintern Abbey. We are seven, preface to lyrical ballads, criticism. This is actually मैंने आपको बताया था कि 1802 में, सॉरी इट वाज 1802 जब उन्होंने प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स लिखा था। अब यहाँ पे क्रिटिसिज्म जो उन्होंने अपनी जो थ्योरी दी थी पोइट्री के बारे में वो दी थी। लाइडोमिया जो है एक नैरेटिव पोएम है, एक celestial sketches and Peter Bell, effusion on the death, Dian, the prelude on growth of poet's mind, publication after death of Wordsworth. और ये जो नाम था द प्रिल्यूड, ये खुद राइटर ने नहीं दिया था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद अभी हम जब प्रिल्यूड को डिस्कस करेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि ये एक्चुअल में उन्होंने कॉलरिज के लिए लिखी थी। 1850 में uh, ये पब्लिश हुई थी, उनकी वाइफ ने पब्लिश करवाई थी। The recluse not written, Immortality Ode 1802 to 1805, I wander lonely as a cloud. This is most famous uh, uh, poem by the poet. Strange fits of passion have I known, the elegiac stanza suggested by a picture of uh, Peel Castle, the White Doe, White Doe and the Wagoner. Next is sonnet on punish on the punishment of death, Lucy Gray, Lucy or Gosler, lines written on the death of Charles Lamb. ये इंपॉर्टेंट है, इस तरह के आपको पूछे जाते हैं। Nutting, she dwelt among the untrodden ways, Ode to Duty, The Idiot Boy, Happy Warrior, Highland Girl, Resolution and Independence, Leech Gatherer poems, The Solitary Reaper, Early Spring, Yarrow Revisited, The Sailor's Mother, Good Blake, Goody Blake, the Blake के लिए उन्होंने लिखी थी, तो आप देख सकते हैं चार्ल्स लैम्ब के लिए उन्होंने लिखा है और ब्लेक के लिए उन्होंने लिखा है, साउदी के लिए उन्होंने लिखा था। ये पॉइंट आप लिस्ट बना सकते हैं। The ruined cottage, three years she grow, song at the feast of Boreham Castle, the brothers and guilt and sorrow. Let's go for more. Ruth, the influence of nature, the affliction of Margaret and the fountain and guilt and sorrow. चलिए अब इनको वन बाय वन हम देखेंगे।
सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है आपकी Lucy poems, strange fits of passion have I known. जो लूसी पोएम्स है वो ग्रुप ऑफ पोएम्स है आपकी। It is one of the Lucy poems written in Germany in 1799, published in 1800. It is beautiful lyric and communicates the poet's feeling. I traveled, यहाँ पर जो ये लूसी पोएम है ये जर्मनी में उन्होंने लिखी थी और लिखी थी 1799 में, और जो पब्लिश हुई थी ये 1800 में हुई थी। ये काफ़ी खूबसूरत एक लिरिक है and communicates poet's feeling. I travelled among unknown man, ये है आपकी नेक्स्ट लूसी पोएम्स में। इट ऑल्सो रिटन इन 1799 में ही ये वाली लिखी गई थी पोएम। और जो इसकी जेनेसिस है वो आ, अभी तक क्या है, एक मिस्ट्री है, किसी को नहीं पता कि किस तरह से ये लिखी गई थी। She dwelt among the untrodden ways, ये जो पोएम थी, in this poem poet speaks about Lucy, a young beautiful girl who was very dear to poet. और इसमें ये बताया गया है इस पोएम में कि जो लूसी है वो बहुत लगाव था उससे पोइट को। Three years she grew in sun and shower. In this poem Lucy poem, ये जो है एक जो लूसी ग्रुप ऑफ पोएम्स हैं उनको आपको याद रखना है क्योंकि लूसी ग्रुप ऑफ पोएम्स पूछी जाती हैं कि कौन सी है या कौन सी नहीं है। It also got published in 1800। A slumber did my spirit seal, this is also Lucy poem. A slumber did my spirit seal, ये जो वर्क है ये आपका इंक्लूड तो नहीं है सीरीज में, बट ये उसी टाइम लिखा गया था। Wordsworth wrote fifty five twenty three sonnets, आपको याद रखना है कि वर्ड्सवर्थ ने फाइव टू थ्री, ठीक है। अब आपको ये अगर याद रखना है कि भूल जाते हैं तो आप इसे रीजनिंग के हिसाब से याद रख सकते हैं, थ्री टू फाइव, ऑलराइट। तो इस तरह से under the title of the group, तो उन्होंने इस तरह से लिखे थे ना। जो थर्टी फोर हैं वो डडन के लिए लिखे थे, river Duddon. And the next one is ecclesiastical sonnet जो थे वन थर्टी टू थे, and sixty nine sonnets were on liberty and political sonnets. जैसे कि आपको ये पता है कि जो वर्ड्सवर्थ थे वो पॉलिटिक्स में भी इन्वॉल्व रहे थे पहले, एंड आपको ये भी याद रखना है, ये भी पूछा जाता है कि वो कौन से थे, तो वो थे आपके टॉरी, ओके। और टॉरी कौन थे? वो किंग के सपोर्टर थे। विक्स कौन होते हैं? विक्स जो है वो पार्लियामेंट को सपोर्ट करते हैं। कुछ उन्होंने मिसलेनियस लिखे थे जिसको टाइटल नहीं दिया गया है, वो है पूरे नंबर वन ट्वेंटी, एंड जो बच गए वो और टॉपिक्स उन्होंने किए थे। तो आपको इसमें अगर इंपॉर्टेंट चीज़ देखनी है तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि फाइव ट्वेंटी थ्री सोनेट्स लिखे हैं, उसमें से जो आ, पूछा जाएगा वो हो सकता है सिक्सटी नाइन नंबर वाला पूछा जा सकता है, एक्सेलेस्टिकल पूछा जा सकता है।
Brief introduction to important works. पहला जो वर्क है, सबसे इंपॉर्टेंट जो वर्क है वो है आपका the Prelude. The Prelude is the finest fruit of Wordsworth written in blank verse. ये जो था प्रिल्यूड, ये ब्लैंक वर्स में लिखा गया था, बेस्ट वर्क है। एन ऑटो ऑटोबायोग्राफिकल पोएम, ये ऑटोबायोग्राफिकल पोएम है, इसके बाद खुद के बारे में उन्होंने लिखा है। And Wordsworth own early life and childhood, उन्होंने खुद की लाइफ के बारे में लिखा है, इसीलिए इसे ऑटोबायोग्राफिकल बोल रहे हैं। Earlier it was published in 13 books, पहले इसे 13 बुक्स में पब्लिश किया गया था, बाद में इसमें जो टोटल थी वो है आपकी 14 books. It began from 1798 to 99 till 1805। जो शुरुआत हुई थी वो 1798-99 में हुई थी और 1805 तक उन्होंने इसको लिखा था, और जो पब्लिश हुई थी ये उनकी डेथ के बाद पब्लिश हुई है, ये आपको याद रखना है। Wordsworth wanted to make it an uh, as an introduction to the Recluse as a vast work planned but never completed. उन्होंने जो इंट्रोडक्शन uh, बनाया था इसको द रिक्लूज का, और एक बहुत ही वास्ट वर्क और उसको लिखना चाहते थे, बट uh, ऐसा हो नहीं पाया। In the starting this poem title, जब वो स्टार्ट हुआ था तो जैसे मैंने आपको कहा था कि जो प्रिल्यूड है उसको उन्होंने लिखा था the poem to Coleridge. Okay, उन्होंने कॉलरिज के लिए इसको लिखने के लिए टाइटल भी उन्होंने यही दिया था, because it was dedicated to S T Coleridge and later S T Coleridge describe this poem. बाद में जो एस टी कॉलरिज थे उन्होंने इस पोएम को जो डिस्क्राइब किया था वो ये कह के किया था कि growth and revolution of an individual mind by Coleridge, ये उन्होंने डिस्क्राइब किया था। वन बाय वन सारी बुक्स का जो मेन जो मैटर है उसे आपको याद रखना है। Present title was given by Mary Wordsworth. आपको याद रखना है कि ये जो वर्क था, जो प्रेजेंट टाइटल है द प्रिल्यूड, वो मैरी वर्ड्सवर्थ ने दिया था। Okay, and it was published in 1850 after Wordsworth death. जब वर्ड्सवर्थ की डेथ हो गई तो 1850 में ये पब्लिश हुआ था। Book first and okay, it is just book first. He gives an account of his early childhood and school days. उन्होंने अपनी स्कूल डेज और अर्ली चाइल्डहुड के बारे में लिखा था। बुक सेकंड में क्या लिखा है, यूनिवर्सिटी डेज, तो आप इसे सीधे सीधे देख सकते हैं, school days, university days. Okay, and book fourth में how he describe how he returns home after losing paradise, कि वो किस तरह से उन्होंने जो पैराडाइज, पैराडाइज उनकी नज़र में क्या था, नेचर को वो पैराडाइज मानते थे। तो आपको ध्यान रखना है कि थर्ड में, पहले में हो गया स्कूल डेज, दूसरे में यूनिवर्सिटी, तीसरे में पैराडाइज के बारे में है, ठीक है, लूजिंग पैराडाइज के बारे में।
नेक्स्ट जो बुक है आपकी, आ, वो है आपकी fifth book. It is initial as book and Wordsworth recounts his early debt to literature. और अब यहाँ पर वो लिटरेचर के बारे में उन्होंने सोचना शुरू कर दिया है। बुक सिक्स के बारे में करते हैं, resumes the story of Cambridge. फिर से वो अपने कैम्ब्रिज वाली लाइफ के बारे में पहुँच जाते हैं, तो सिक्स्थ बुक में वो स्टार्ट करते हैं। तो book first and book second, alright, और ये बुक थर्ड है आपकी, कि बुक थर्ड में। तो चलते हैं नेक्स्ट में, resident period in London and book seventh में उन्होंने ही gives a philosophical retrospect of his whole period of preparation, जो उनको एज अ पोइट उनकी प्रेपरेशन थी उसके बारे में उन्होंने बुक सेवन्थ में लिखा है। बुक नाइन्थ में ही describes visit to France. अब देखिए, हम मैंने आपको कहा था कि जो आपको एफ आई एस याद रखना है, ठीक है, फिश, तो इस, इसमें आपका है फिश। सबसे पहले वो फ्रांस गए थे, वहाँ पर अपनी एक लवर से मिले थे, कैरोलिन उनकी बेटी थी। ये फैक्ट आपके माइंड में चलते रहने चाहिए। And his growing interest in human kind, और जो उनका इंटरेस्ट है वो काफ़ी ग्रो होना शुरू हुआ था। He describes moral crisis and disillusionment. जो उनकी टेंथ बुक है, टेंथ बुक में उन्होंने मॉरल क्राइसिस और डिसइल्यूजनमेंट के बारे में कहा था, जो नैतिक पतन है उसके बारे में उन्होंने बताया। अब आते हैं बुक टेन में ही, आ, जो है उनकी, ही describes achievement of great society and human minds. यहाँ पे उन्होंने ग्रेट सोसाइटी और ह्यूमन माइंड्स के अचीवमेंट के लिए उन्होंने बात की। Book twelve to fourteen, in these books tell of poet's recovery from despair, जो निराशा उनके जीवन में थी, restoration of his faith through nature, जो अब जो डिस्पेयर, जो निराशा आई थी उसको उन्होंने कैसे ओवरकम किया, नेचर के सपोर्ट से, through the influence of Dorothy and Coleridge. और इसमें उनकी मदद किसने की थी, डोरोथी और कॉलरिज ने की थी, जो उन्हीं के साथ लेक डिस्ट्रिक्ट में थे। Here is a note, starting poem of the prelude is the poem to Coleridge. जो पहली जो पोएम है उसमें जिससे स्टार्ट किया गया इस वर्क को, वो है आपकी the poem to Coleridge. It was published in 1807 with seven cantos in narrative form. और ये जो थी ये पब्लिश uh, हुई थी, ये जो पोएम थी, okay, the poem to Coleridge जो पब्लिश हुई थी, वर्क प्लूड नहीं, तो वो हुआ था आपका 1807 में with seven cantos in a narrative form. अब बात करेंगे हम ode to intimation of immortality की। From recollection of early childhood, it was written in 1802 in four stanza. Later on seven more stanzas were increased. जो ये पोएम थी उनकी, आ, वो लिखी गई थी आपकी 1802 में और उस टाइम इसमें सिर्फ फोर स्टेंजा थे, इसमें सेवन मोर स्टेंजा बाद में ऐड किए गए। उसके बाद जो नेक्स्ट वर्क है वो है the Immortality. Ode is one of the most poems most famous poems in English literature. It is the high water mark of poetry in nineteen century. जो ओड है आ, उसको लिखना अगर हम बात करें इंग्लिश लिटरेचर में तो काफ़ी बड़ा अचीवमेंट माना जाता था और नाइनटीन सेंचुरी में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक पोइट्री का पार्ट था। It has been written in Pindaric ode. तो जो इमॉर्टेलिटी है, जो वर्क है, वो पिंडारिक ओड में लिखा जाता है। और जो ओड है उसके तीन भाग होते हैं, उसके लिए आप एक शॉर्टकट याद रख लीजिए, C, okay, strophe, antistrophe and epode. आपको तीन पार्ट याद रखने हैं। जो है आपका सी, ओके, एस ई समुद्र वाला सी, ओके, आपको होपफुली याद रहेगा। ये ओड, ओड के तीन पार्ट होते हैं, ठीक है। तो ये होता है स्ट्रोफी, ये होता है आपका एंटी स्ट्रोफी और ये होता है आपका epode, sorry yes epode. So epode, antistrophe, sorry epode, strophe, epode and antistrophe, three. Let me write down here it properly, otherwise C S E A, okay. So strophe and antistrophe and epode. और यहाँ पर होता क्या है कि जो ओड में जब ओड गाया जाता है तो उसमें एक अगर हम बात करें कि एक एक जो स्टेज होता है, ठीक है, तो उसमें जब ये आ, इस तरफ को झुकेंगे तो ये स्ट्रॉफी होगा, इस तरफ को झुकेंगे तो ये एंटी स्ट्रॉफी गाते हुए इस तरफ को झुकेंगे, और जब इपोड गाया जाएगा तो बिल्कुल सेंटर में खड़े रहेंगे। ओके, तो ओड के ओड आपको समझ में आएगा थोड़ा बहुत। ओके, आगे चलते हैं। इट हैज़ बीन रिटन, इस पे जो ओड है इसमें मैंने पूरा एक uh, पूरा वीडियो बनाया है, आप लोग चेक कर सकते हैं चैनल में। It has been written in Pindaric ode, okay, हमने इसके बारे में बात कर ली है। In this poem Wordsworth talks about pre natal and post death experience. उन्होंने पोस्ट डेथ एक्सपीरियंस के बारे में भी बात की थी। एमरसन का कोट है यहाँ पर कि immortality ode is a high watermark in nineteen century literature. ये एमरसन ने उनके वर्क के बारे में, इमॉर्टेलिटी ओड के बारे में कहा था। Immortality ode is inspired by Vaughan's the Retreat. और जो ये इमॉर्टेलिटी ओड था, ये पूछा जा सकता है कि ये किससे मोटिवेटेड था, तो ये था आपका द रिट्रीट। ओके, वॉगन ने लिखा था द रिट्रीट। उसके बाद नेक्स्ट है आपका टिंटन एबी, बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। Composed a few miles above It is above, all right, above Tintern Abbey, ये इसी में है। Composed a few miles above Tintern Abbey. और जो ये टिंटन एबे वर्क है on revisiting the bank of the Wye, ये जो वाई है ये रिवर है, okay, and during a tour July 1370-98। तो टिंटन एबे आपको याद रखना है कि जो टिंटन एबे है वो लिरिकल बैलेड की टाइम पर ही लिखी गई थी, ओके, तो आपको इजीली याद रहेगा ये। In this, uh, poem the poet has recorded home nature, uh, how nature has influenced and shaped his life from his childhood days. और जो यहाँ पर, uh, पोइट है उन्होंने डिस्क्राइब किया है कि नेचर ने किस तरह से इन्फ्लुएंस किया था उनके चाइल्डहुड डेज में। तो टिंटन एबे में उन्होंने अपने चाइल्डहुड डेज और उस पर इन्फ्लुएंस नेचर के बारे में बात की। He tells us of the joy he felt in the midst of nature and finally how nature became his guide, teacher and companion. और टिंटन एबे में ही वो ये बात बताते हैं कि किस तरह से जो नेचर है वो एक तरह से गाइड और टीचर और कंपेनियन का काम उसने किया था पोइट के लिए। It is a landmark poem by Wordsworth. In, in it he teaches his sister Dorothy, और इसी से वो अपने सिस्टर्स को टीच करते हैं। It is also written in blank verse. ये है आपकी ब्लैंक वर्स में लिखी गई पोएम। टिंटन एबे के बारे में आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि it is last poem of lyrical ballad, और ये जो लास्ट 19 पोएम है, ओके, वो टिंटन एबे क्या आपको याद रखना है कि लिरिकल बैलेड की 19 पोएम थी। और यहाँ पे आपको याद रखना है एक चीज़ आपको शॉर्टकट बता देता हूँ कि आपको ये भी याद रख सकते हैं हम टा टा, ऑलराइट। तो टिंटन एबे को अगर आप टी ए से लिखेंगे, ठीक है, Tintern Abbey, Tintern Abbey, so it will become Tata, और with Tata this becomes, uh, you know the last poem of lyrical ballad. तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं इसे, इस तरह से मैं याद रखता हूँ, तो आप लोग भी ये ट्रिक यूज कर सकते हैं। माइकल जो है वो एक पेस्टोरल है, पेस्टोरल वर्क है। The Michael was written in 1800 Dove Cottage Grasmere में उन्होंने लिखा था। डव कॉटेज क्या है आप लोगों को पता होगा क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया था। It is a pastoral narrative poem, presents the life of common old man Michael. एक कॉमन ओल्ड मैन है माइकल, उसकी लाइफ के बारे में बताया जाता है। जो माइकल है वो एक पुअर ऑनेस्ट शेफर्ड है जो एक दुख में मर जाता है, ऑलराइट। वो अपने बेटे ल्यूक के बारे में बहुत दुखी है because of his some family misfortune, क्योंकि उसकी फैमिली में कुछ बुरा होता है।
The poem is full of pathos, arouses, uh, arouses sympathy in our heart for Michael. और इसमें पैथोज बहुत ज़्यादा यूज़ किए गए हैं और जिससे कि हमारे हार्ट में सिंपैथी माइकल के बारे में आती है। Ode to Duty. Ode to Duty was composed in 1805 and first published in 1807. ये आपकी कंपोज की गई थी 1805 में और पब्लिश की गई थी 1807 में। The <clears throat> in the poem poet gives the nature and function of duty. वो nature and function of duty के बारे में बात करता है। It is a fine tribute to the sense of duty. Sense of duty के बारे में काफ़ी अच्छे से इसमें बताया गया है। The poem conveys a moral that we must be devoted to duty and integrity in our life. The poet calls duty the stern daughter of voice, voice of God. तो ड्यूटी को स्टर्न डॉटर बोला गया है इसमें। नेक्स्ट जो वर्क हम बात करेंगे वो है she was phantom of delight. इस वर्क के बारे में हम बात करने वाले हैं। The poem was composed in 1804, a couple of years after the poet's marriage with Mary Hutchinson. उसने जब पोइट की शादी होती है मैरी हचिनसन से 1804 में, मैंने आप लोगों को बताया था 1798 प्लस 4 आपको याद रखना है। 1798 को आप बेस लाइन मान के चलिए। और मैरी हचिनसन से शादी हुई थी और 1807 में ये पब्लिश हुई थी ये poem. She was Phantom of Delight. This poem was written upon Mary Hutchinson, who was his cousin and while a girl had been his schoolmate and later on became his life or uh, sorry his wife. तो पहले जो है हम बात करें तो वो कजिन थी उनकी, बाद में उनकी वाइफ बन जाती है। In the three stanzas of the poem the poet describes her as a child, a maid and a wife. और इसमें तीन स्टेंजा हैं फैंटम ऑफ डिलाइट में। इसमें पोइट जो डिस्क्राइब करता है उसे एज अ चाइल्ड करता है, एज अ मेड करता है और फाइनली एज अ वाइफ वो करता है। फ्रेंच रेवोल्यूशन उनका नेक्स्ट वर्क है। It was part of the prelude, ये पार्ट ऑफ प्लूड है, इंक्लूडेड इन बुक इलेवेंथ, और जो इसको इंक्लूड किया गया है ये बुक इलेवेंथ में है, ध्यान रखिए। Written in 1804, attempts to recapitulate the 281 emotions of the enthusiastic supporters of the revolution at its commencement. Wordsworth began with the enthusiastic and sympathetic attitude. तो ये जो द फ्रेंच रेवोल्यूशन है टोटली वो जो एंथुजियास्टिक सपोर्टर्स थे उसके बारे में है। Resolution and independence of और द लीच गैदरर 1802 में लिखी गई है। This is a lyric about evolution and observes through his involving vision of an old man.
ये जो लिरिक है और इसमें evolution on observes through his evolving vision of an old man, जो एक ओल्ड मैन की तरह उनका जो विजन डेवलप हुआ था उसके बारे में है। It is written in rhyme royal stanza form, rhyme royal में लिखा गया है। The poem gives us an idea of transforming power of imagination, जो इमेजिनेशन की जो पावर है उसके बारे में उन्होंने बात की है। It is beauteous evening calm and free. अब इस पोएम के बारे में बात करते हैं। ये जो वर्क है, this sonnet is in the Petrarchan, ये पेट्राकन फॉर्म में ये सोनेट लिखा गया है। Was composed on the beach near Calais the France in the autumn of 1802 में इसको लिखा गया था। The poet was walking up and down on the beach in the company of Caroline, वो कैरोलिन के साथ वहाँ पर रहता है, his natural daughter by Annette Vallon, जो कैरोलिन के साथ में उन्होंने लिखा ही थी ये पोएम जब वो उनके साथ कंपनी में जा रहे थे बीच पे। Nuns Fret Not, Nuns Fret Not published in 1806 is an important sonnet of Wordsworth. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सोनेट है। It expresses the poet's admiration for the sonnet. यहाँ पर नन्स फ्रेट नॉट जो वर्क है इसमें उनका जो सब्जेक्ट मैटर है वो ये है कि पोइट जो है एडमायर करते हैं सोनेट पे, okay, and the way in which trains and disciplines the power of the artist. एक और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप आ, इस तरह से इन्हें नोट कर लेते हैं, आ, जो छोटे-छोटे नोट्स हम बना रहे हैं उनको आप आ, लिख लीजिए और फिर नीचे चार पोएम को आप ऑप्शंस में रख लीजिए and then try to find out the right one for you. This will be a good practice to you. To Milton जो लिखी थी उन्होंने पोएम लंदन 1802 में लिखी थी। It was written in 1802 and published in 1807. In this famous sonnet, Wordsworth has paid a warm tribute to Milton, the Prince of Puritans. अब यहाँ पे ध्यान रखिए कि जो मिल्टन है, मिल्टन को प्रिंस ऑफ प्यूरिटन उन्होंने ये माना था, तो उनकी एक ट्रिब्यूट थी किसके लिए? आ, मिल्टन के लिए। कंपोज्ड अपॉन वेस्टमिनिस्टर ब्रिज, तो उन्होंने ये नेक्स्ट जो सोनेट लिखा है वो 1802 में लिखा था और ये डिलाइटफुल सोनेट उन्होंने लिखा था आपका compare London city in this way we are five. तो सिटी ये आपकी एक लाइन है उसमें इंपॉर्टेंट जो आप याद रख सकते हैं। The city now does like garment wear the beauty of the morning. ये पूछा जा सकता है किस सिटी के बारे में बात हो रही थी, तो आपको याद रखना है लंदन के बारे में बात हो रही थी। किस वर्क में लिखा गया है तो कंपोज्ड अपॉन वेस्टमिनिस्टर ब्रिज में। This sonnet was written on on a September morning 1802, 1802 में ये लिखी गई थी।
The poet takes his uh, stand on Westminster Bridge over Thames and the rhyme scheme of an Italian sonnet, जो Italian sonnet की rhyme scheme थी वो A B B A A B B A C D C D C D ये उन्होंने यूज़ की थी। Lucy Gray on Solitude, next work. Lucy Gray was written at uh, Goslar in Germany in 1799 1800 when Wordsworth and his sister Dorothy had gone there in there on a tour. तो ये उन्होंने लिखी थी जर्मनी में जब वो अपनी सिस्टर डोरोथी और के साथ में वहाँ पर गए हुए थे। It is a lyrical ballad written in typical Wordsworthian style presenting attitude towards common people. तो ये कॉमन पीपल जो Wordsworth थीम को ऑलवेज फॉलो करते थे उसी पर लिखी गई है। To the Cuckoo, To the Cuckoo, a lyric is among the best bird poem of Wordsworth written in 1802. ये एक बर्ड पोएम है जो Wordsworth ने 1802 में लिखी थी। It reminds us of his own to Skylark और Shelley's Ode to a Skylark. तो ये जो दो पोएम है, टू अ स्काईलार्क और Ode to a Skylark, same form में उन्होंने लिखी है to the Cuckoo. All the three birds are spirit and voices rather than birds. और यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ये क्वेश्चन मुझे भी एक्चुअली इंटरव्यू में पूछा गया था, लेक्चर के इंटरव्यू में, कि जो बर्ड्स हैं ओके वो क्या रिप्रेजेंट करती हैं। ओके, तो आंसर आपका है spirit and voice. The Solitary Reaper, it is a lyric written in 1807 during Wordsworth's tour to Scottish Island in the company of his sister Dorothy and friend Coleridge. तो ये जो लिखा गया था टू दी सॉलिटरी रीपर, ये उन्होंने Wordsworth ने लिखा था एक स्कॉटिश हाईलैंड के लिए, हाईलैंड पे, in a company of his sister, जब वो डोरोथी और कॉलरिज के साथ पे वहाँ पर गए थे। सोनेट ऑन सोनेट और स्कॉल्ड नॉट, ये जो वर्क है अब इसके बारे में हम बात करेंगे। The Sonnet on Sonnet, published in 1827, expresses Wordsworth's great admiration for the sonnet as a verse form. It is it also shows his uh, awareness of the fact that almost uh, great poets use sonnet and express their thoughts and emotions. तो ये जो सोनेट एंड सोनेट है, सोनेट ऑन सोनेट है, उसके लिए उन्होंने एडमायरेशन के लिए लिखा था, सोनेट फॉर्म की प्रशंसा के लिए लिखा है, और ये कहा है कि लगभग सारे जितने भी महान पोइट हुए हैं वो सभी सोनेट फॉर्म का यूज़ करते हैं। द डैफोडिल्स और I wandered lonely as a cloud, ये तो उनकी सबसे बेस्ट पोइम मानी जाती है।
This is a short lyric composed at Town's End, uh, Grasmere in 1804 and published in 1807. 1840, 1804 में लिखी गई थी और 1807 में पब्लिश हुई थी। It is one of the best poem of Wordsworth which dwells on the scenes of nature such as daffodils dancing sprightly in large number and waves dancing in the uh, lake. ये सभी डिस्क्रिप्शन uh, उसमें दिया गया है, पोएम में दिया गया है। नटिंग जो पोएम है, it was intended to be part of the prelude and depicts Wordsworth memory of early childhood. तो जो नटिंग वर्क है ये प्रील्यूड का हिस्सा बनाने के लिए ये पोएम लिखी गई थी और इसमें वर्ड्सवर्थ की जो अर्ली चाइल्डहुड की मेमोरी है उसके बारे में लिखा गया है। Next work is To Skylark. It was written in 1825, published in 1827. Uh, it is a sonnet and description of a peculiar characteristic of the bird और टू स्काईलार्क, जैसे हमें पता है ये एक बर्ड पोएम है। The world is too much with us. This sonnet was written in 1802 and published in 1807. Uh, 1802 में लिखा गया था, पब्लिश 1807 में हुआ। This sonnet depicts poet's uh, gross animosity and against the deep attachment of the people towards growing materialism. तो ये जो सोनेट उन्होंने लिखा था वो लिखा गया था ग्रोइंग मटेरियलिज्म के लिए, कि लोग ग्रोइंग मटेरियलिज्म के लिए ज़्यादा अटैच्ड हो रहे थे। He begins to hate materialistic Christians. वो जो मटीरियलिस्टिक क्रिश्चियन थे, मटीरियलिस्टिक क्रिश्चियन का मतलब जो कि अध्यात्म से दूर थे और ना जो सांसारिक चीज़ों में ज़्यादा इन्वॉल्व थे, उन्हें वो हेट करना शुरू कर दिया था। It is in the Petrarchan form containing an octave and sestet. और ये जो सोनेट था वो पेट्रार्कन फॉर्म में उन्होंने लिखा था। इसमें ऑक्टेव एट लाइन का, सेस्टेट सिक्स लाइन की दो पार्ट होते हैं और इसके बीच में आता है आपका वोल्टा एट लाइन के बाद। Okay, rhyme scheme is A B B A A B B A and C D E C D E. उसके बाद नेक्स्ट वर्क है आपका इंपॉर्टेंट लाइडोमिया। लाइडोमा 1814 में आया था। It was written under the impact of Virgil. तो वर्जिल का जो इन्फ्लुएंस है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। In it Wordsworth has presented conflict between reality and appearance. उन्होंने रियलिटी एंड अपीयरेंस के बारे में यहाँ पर कन्फ्लिक्ट के बारे में बात की है। पीले काशिल और नेचर एंड द पोइट, इसके बारे में नेक्स्ट में बात करते हैं। The poem was suggested by a picture.
A picture of Peele Castle in a storm by Sir George Beaumont, a personal friend of the poet. The poem was written in 1805. तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ये एक पिक्चर थी पीले कासल की इन अ स्टॉर्म, ठीक है, और ये दी थी उन्होंने सर जॉर्ज बियोमंट, उनका एक पर्सनल फ्रेंड था, तो उन्होंने ये पिक्चर बनाई थी, तो उस पर ही उन्होंने एक पोएम लिख दी थी। तो सर जॉर्ज बियोमंट को आप याद रखिए। Pele Castle is on the west of the Isle of Isle of Man, sorry. The character of happy warrior, इसके बारे में देखते हैं। It depicts glorification of evaluation of a warrior. यहाँ पे इवैल्यूएशन ऑफ वॉरियर के बारे में उन्होंने बात की और इस पोएम में, and it is written in heroic couplet form of writing. 1806 poet while writing this poem also had his brother John in mind, और उनका जो ब्रदर था जॉन, उसके बारे में भी वो सोच रहे थे या उनके बारे में लिखा था। तो क्वेश्चन बनेगा कि ब्रदर जॉन के लिए उन्होंने कौन सी पोइट लिखी थी, तो the character of happy warrior उनकी पोइम थी। पोएम थी, इस पोएम का नाम poems of sentiments and reflection भी थी। ये पोएम जो उन्होंने अपने ब्रदर जॉन के लिए लिखी थी। नेक्स्ट जो वर्क है वो है the table turn. It was written in 1798। जो टेबल टर्न है ये आप देख सकते हैं कि 1798 में लिखा गया है। वर्ड्सवर्थ व्यूज़ अबाउट नेचर, और इसमें उन्होंने अपने व्यूज़ दिए हैं नेचर के बारे में। The rainbow my heart leaps up, ये जो पोएम है it is a lyric and was written in 1807। तो ये 1807 में लिखी गई पोएम है। टू रुथ और इन्फ्लुएंस ऑफ नेचर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से इसके बारे में क्वेश्चंस पूछा जाता है। दिस पोएम ये माइंड में आप रखिए, ठीक है। UP TGT में भी ये क्वेश्चन आया था when I gave the exam, जब मैं एग्जाम, मैंने एग्जाम दिया था। Uh, this was, this poem presents pathetic story of Lady Ruth written in Germany in 1799। इसमें जो ये पोएम है इसमें लेडी रुथ के बारे में बताया गया है। The expostulation and reply, ये उनकी नेक्स्ट है। It is a companion poem of table turn. जो टेबल टर्न पोएम थी उसका ये कंपेनियन पोएम है, उसके साथ लिखी गई है। Depicts Wordsworth idea the learning derived from books is no way superior to that derived from nature. तो इसमें जो एक्सपोस्टुलेशन एंड रिप्ले जो वर्क है इसमें वर्ड्सवर्थ कहते हैं कि जो नेचर है उससे सीखी गई चीज़ ज़्यादा बेटर है या सुपीरियर होती है। नेक्स्ट है डियॉन। डियॉन 1814 में लिखी गई थी। ये जो पीरियड था ये डिक्लाइन का पीरियड था उनका। It was written in blank verse from describes form, इसमें ब्लैंक वर्स उन्होंने यूज़ किया था।
And he describes the life of beautiful Dian who wants to get perfection in her life. यहाँ पे क्या है कि कई बार ये जो कैरेक्टर्स हैं, इन कैरेक्टर्स को आप लोग एक लिस्ट बना सकते हैं और अपने नोट्स बना सकते हैं, क्योंकि ये आपको पूछ दिया जाएगा कि जो डियान है वो कैरेक्टर किसकी पोइट्री में है, तो काफ़ी टफ हो जाता है क्योंकि ये माइनर पोएम है, ये बहुत कम लोग इसको पढ़ते हैं। ओके, तो जो डियॉन है, beautiful Dian who wants to get perfection in her life, तो जो डियॉन है वो अपनी लाइफ में क्या चाहती है, परफेक्शन चाहती है, बहुत ब्यूटीफुल है। A night piece is, it is one of the earliest mature poem of lyrical ballads. तो ये मैच्योर जो पीरियड था, मैच्योर पोएम है वो लिरिकल बैलेड्स में उसमें था, और क्योंकि हमें पता है कि ये, अ, लिरिकल बैलेड्स कब पब्लिश हुआ था, इसलिए क्योंकि उसी के साथ में पब्लिश हुआ था 1798 में। और it is also a sonnet, ये एक सोनेट भी है। द एक्सकर्शन बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है, अ, 1814 में आया। It was an important part of Wordsworth imaginary work the Recluse. ये जो द रिक्लूज था, रिक्लूज में उन्होंने द एक्सकर्शन को, uh, पार्ट बनाया था, मीन्स उसके साथ में पब्लिश हुआ था। It contain 9 books, okay, इसमें 9 बुक्स हैं, which starts with the ruined cottage. <clears throat> ये रुइंड कॉटेज जो फर्स्ट पोएम है, जो एक्सकर्शन है, इसमें 9 बुक्स हैं, रुइंड कॉटेज के साथ में शुरू होता है। It is the preface of the work Wordsworth wrote on man, on nature, on human life. Next जो वर्क है वो है आपका the fountain. It presents an amiable portrait of his friend, uh, Matthew. तो फ्रेंड मैथ्यू के बारे में उन्होंने कौन सी लिखी है, द फाउंटेन लिखी है। तो क्वेश्चन बनेगा आपका कि जो उनके फ्रेंड मैथ्यू थे उनके लिए उन्होंने कौन सी पोएम लिखी है। या जो क्वेश्चन है वो इस तरह से बन सकता है कि जो द फाउंटेन है वो किसके लिए उन्होंने लिखी थी, उनके फ्रेंड मैथ्यू के लिए। We are seven, it is Wordsworth first poem of lyrical ballads, और वी आर सेवन से लिरिकल बैलेड्स स्टार्ट भी होता है। ओके, तो आप जरा कमेंट बॉक्स में लिखिए कि एंड किस पोएम से होता है। ऑलराइट, अगर आपको याद है और आप अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो। रिटन इन 1798, वी आर सेवन। तो क्योंकि ये लिरिकल बैलेड्स का पार्ट है तो पब्लिकेशन यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा ट्रिक यूज करनी है कि लिरिकल बैलेड्स की जितनी पोएट, पोएम्स है उन्हें याद कर लीजिए, तो आपको ऑलरेडी पता होगा कि ये कब पब्लिश हुई थी। 3 इयर्स शी ग्रू और द एजुकेशन ऑफ नेचर, यहाँ पे 3 साल, आ, ओके, शी ग्रू, uh, ये जो है ट्रांसलेट कर दिया मैंने। Okay, it was, uh, written in 1800, ये जो है लूसी पोएम्स के साथ में था, तो ये, uh, 1800 में आए थे। It depicts an imaginary girl who grew up and spend her life in lap of nature. And, uh, question बन सकता है कि जो लूसी है वो इमेजिनरी गर्ल है या ओरिजिनल है, तो ये आपकी क्या है, इमेजिनरी गर्ल है।
And this poem poet personifies nature, जो नेचर है उसको पर्सोनिफाई किया जाता है ना। वी ऑल नो दैट अगर हम पर्सोनिफिकेशन किसी चीज़ का करते हैं तो हम उसे ह्यूमन बीइंग मान लेते हैं। Makes nature speak out her plan for the education for Lucy. It is only Lucy poem not written in ballad meter. और ध्यान रखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट एक है कि जो लूसी पोएम है वो सारे बैलेड मीटर में लिखे गए हैं, लेकिन सिर्फ जो ये पोएम है, uh, she grew 3 years she grew in nature, तो ये आपकी क्या है बैलेड मीटर में नहीं लिखी गई है। This poem presents motherhood as nature, brotherhood as man and fatherhood as God. The descriptive sketches. It is also known as travel poem which deals with the Alpine too, and, uh, in this poem we can see the influence of Godwin's Justice. तो गॉडविन का जो वर्क है जस्टिस, इसका बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस वर्ड्सवर्थ पे था। तो आपको ध्यान रखना है कि जो डिस्क्रिप्टिव स्केचेस था वो गॉडविन्स जस्टिस से रिलेटेड था। The lyrical ballad, lyrical ballad ballads plan in, uh, Racedown with Coleridge and his sister Dorothy is considered to be manifesto of romantic revival of England. जो लिरिकल बैलेड था प्लान इन, uh, रेस डाउन, जो रेस डाउन प्लेस में लिरिकल बैलेड को प्लान किया गया था विद कॉलरिज, वी नो कि ये दोनों का कोलैबोरेटिव वर्क था और उनकी जो सिस्टर थी उनका गाइडेंस भी उसमें था। और अगर इसको हम माने तो ये एक, uh, मैनिफेस्टो इसको माना जाता है रोमांटिक रिवाइवल, uh, इंग्लैंड का। अगर आपको नहीं पता कि रोमांटिक जो वर्ड है उसका मतलब क्या है, तो रोमांटिक का मतलब होता है freedom of, uh, you know expression. हम बिल्कुल, uh, खुद को बांध के नहीं रखेंगे। Uh, we can, uh, express our view, uh, whatever is, whatever views are coming in our mind. जो भी हमारे दिमाग में आ रही है हम उसको बिना किसी, uh, रेस्ट्रिक्शन के अगर फ्रीली दे रहे हैं तो हम एक रोमांटिक पोइट हैं, ठीक है। और रोमांटिसिज्म का उल्टा होता है क्लासिसिज्म। बार बार चीज़ों को इसलिए रिपीट करता हूँ अपनी वीडियोस में कि जब आप मेरी 100 वीडियोस देख लें तो आपके जो टर्म है वो बिल्कुल क्लियर हो जाए। About the first publication of lyrical ballads in 1798, Wordsworth declared, उन्होंने कहा था कि material of the poetry can be found in every subject which can be interested to human mind, interest of human mind. अब ये लाइन पूछी जा सकती है, पूछी जा सकती है किसके बारे में बोली गई है, तो लिरिकल बैलेड्स के बारे में बोली गई है। Regarding lyrical ballads, S T Coleridge remark, I will deal with supernatural so that the extraordinary looks to be ordinary. ठीक है, and while Wordsworth deals with natural so that ordinary looks so to be extraordinary. तो ये, आ, भी पूछा जा सकता है कि किसके बारे में ये बोला गया है। नेक्स्ट है आपका by the sea. It is quite descriptive sonnet composed in 1802. 1802 में इसे कंपोज किया गया था। This sonnet sings of peaceful sunset over the sea as seen from beach at Calais. तो ये जो सोनेट था वो कैलिस के बीच पे, अ, हम कह सकते हैं कि वो एक तरह का मोटिवेशन था। It is made on Petrarchan model और पेट्रार्कन मॉडल पे लिखा गया था, जिसकी स्कीम क्या थी, जो पेट्रार्कन मॉडल है उसकी स्कीम हमें पता है कि A B B A, A B B A, C D A, C D A होती है, एट और सिक्स उसमें होते हैं। आ, जो एट होते हैं उन्हें ऑक्टेव बोलते हैं, जो सिक्स लाइन होती है उन्हें सेस्टेट बोलते हैं। इनके बीच में आता है वोल्टा। ओके, वोल्टा, तो ये क्वेश्चन भी बन जाता है कि सोनेट में, तो वोल्टा और वोल्टा का जो मीनिंग होता है उसे बोलते हैं हम टर्न। ओके, चलिए आगे चलते हैं। The elegiac stanza it was suggested by the picture of Pele Castle in storm painted by George Beaumont. इसके हमने देखा था कि जो जॉर्ज बियोमंट ने एक पीले कासल का एक पिक्चर बनाई थी, पीछे भी हम इसको देख चुके हैं। द एलिजियक स्टेंजा वो उसको देखकर उन्होंने बनाया था, लिखी थी ये poem. The poem was written in 1805 and published in 1815। The Thorn उनकी नेक्स्ट पोएम है। It was published in 1798 in lyrical ballads में ही पब्लिश हुई थी। It is the story of a woman whose lover has betrayed her and married another. तो ये स्टोरी है थॉर्न। ओके, उस वुमेन की राहों में उन्होंने कांटे बिछा दिए। ऑल राइट, थॉर्न, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। This simple Simplon Pass, it was a part of prelude written in 1799 and published in 1845। जो ये प्लूड का एक पार्ट था और लिखा गया है 1799 में, पब्लिश हुआ था 1845 में। It was the poetic outcome of a walking tour around Switzerland and France. Switzerland और फ्रांस में उन्होंने वॉकिंग टूर किया था। In this poem Wordsworth describes the beauty of nature, और जो वर्ड्सवर्थ है उन्होंने ब्यूटी ऑफ नेचर डिस्क्राइब किया था। The fountain of a conversation, it is a story of an old village school master of 72। जो फाउंटेन ऑफ कॉन्वर्सेशन है ये एक ओल्ड विलेज मास्टर की कहानी है। This pathetic story of the old man poet offers himself as one of his sons. और जो पैथेटिक, ये बहुत ही पैथेटिक स्टोरी है, बहुत ही हम कह सकते हैं हिंदी में बोलते हैं दयनीय स्टोरी। और पैथेटिक मीन दयनीय स्टोरी है। Extreme effusion upon the death of James Hogg, it was published in 1835। James Hogg was a friend of Wordsworth. अब यहाँ पर फिर से आपको याद रखना पड़ेगा कि ये जो जेम्स हॉग है इसके लिए कौन सी पोइम लिखी गई थी, और ये जो फ्रेंड था वो वर्ड्सवर्थ, साउदी और बायरन का भी फ्रेंड था। तो extempore effusion upon the death of James Hogg ये उन्होंने लिखी थी जेम्स हॉग के लिए। ऑलराइट, तो क्वेश्चन ये तो नहीं आएगा कि किसके लिए लिखी गई थी, ओके, लेकिन वो कैसे जानते थे, क्या जानते थे, इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है। अफ्लिक्शन ऑफ मार्गरेट, जो it was based on the life of a poor widow of the town of Penrith. तो ये पूछा जा सकता है कि ये जो पेनरिथ है यहाँ पर uh, एक विडो रहती थी, ओके, उसका नाम क्या था, Margaret. It was written in the Grasmere. Okay, Grasmere कौन सी जगह है आप लोगों को पता होनी चाहिए। हमने लाइफ जो है Wordsworth की लाइफ में हमने पढ़ा था कि वो ग्रेसमियर में रहे, वहीं पे लेक डिस्ट्रिक्ट में रहे और वहाँ पर जो उनका कॉटेज था, छोटा सा, छोटा नहीं काफ़ी बड़ा है, जो कॉटेज है वो कॉटेज का नाम क्या था? तो उस कॉटेज का नाम है आपका Dove Cottage. The Reverie of Poor Suzanne, तो रेवरी ऑफ पुअर सुजैन जो लिखी गई थी वो 1979 में लिखी थी। The poem describes the day dream of poor girl Suzanne. The poem shows that London had not any appeal as town. Surprised by joy, it was written in 1812. The sonnet expresses a personal and domestic grief. The poem puts us into a pensive mood, और ये हम जो पोएम है वो एक पेंसिव मूड या हम कहें सैड मूड के लिए लिखी गई है और ये 1812 में लिखी गई थी। ये जो है पर्सनल और डोमेस्टिक ग्रीफ के बारे में लिखी गई है। Lines written in early spring, ये जो early spring lines written in early spring जो लिखी गई थी ये 1798 है। जैसे 1798 दिखे आपको लिरिकल बैलेड्स याद आ जाना चाहिए। This poem describes nature's holy plan and tells what man has made of man. और यहाँ पर जो लाइन है what man has made of man, ये लाइन आपकी किससे आई है? Lines written in early spring. The flowers, birds, river, mountains, leaves etcetera enjoy themselves in nature, but man has become a stranger to any joy. ये जो सारी चीज़ें हैं ये क्या कर रही हैं, अपना अपना एंजॉय कर रही हैं, बट इंसान अपनी चीज़ों में ही व्यस्त हो गया है और नेचर से दूर हो गया है। कुछ फैक्ट Wordsworth के बारे में देख लेते हैं। Descriptive sketches is the first volume and an evening walk is the first poem of Wordsworth. तो वो ये आपकी फर्स्ट पोएम है और ये आपका फर्स्ट वॉल्यूम है। Why art thou silent is only one sonnet on love. उन्होंने लव पे सिर्फ एक ही सोनेट लिखा है, वाई आर्ट दाउ साइलेंट, ठीक है। और आर्ट का मतलब होता है आर एंड दाउ का मतलब होता है यू, तो वाई आर यू साइलेंट, इसका ट्रांसलेशन इस तरह से हो जाएगा। We are seven is Wordsworth first poem of lyrical ballad. Lyrical ballads हमने देखा था कि जो वी आर सेवन है Wordsworth की फर्स्ट पोएम है। Wordsworth wrote only one drama Borders in 1793-94। उन्होंने Wordsworth ने एक ड्रामा भी लिखा था, उसका नाम था Borders. Okay, Matthew Arnold praises praise to Wordsworth in his memorial verses. Wordsworth says about Dorothy, she gave me ears, eyes and humble cares and delicate fears. तो अगर ये जो है क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाएगा कि she gave me ears, यहाँ पे जो शी है वो कौन है, तो most of cases alright, जब भी शी की बात आएगी तो या तो होगी आपकी लूसी, ओके, और या तो होगी वो डोरोथी, ऑलराइट, ऑप्शंस में अगर है तो डोरोथी। उनकी जो वाइफ है, वाइफ के बारे में उन्होंने कुछ नहीं लिखा था। Okay, <clears throat> Wordsworth's views about poetry. All good poetry is spontaneous overflow of powerful feelings.
And emotions and poetry has its origin in emotions recollected in tranquility. ठीक है कि जो ट्रैंक्विलिटी में जो हमारे जो इमोशंस होते हैं वो हम कलेक्ट करते हैं और बाद में उससे क्या निकलती है, पोइट्री निकलती है। लेकिन ये स्पॉन्टेनियस होना चाहिए, मीन्स बनावटी नहीं होनी चाहिए, एक नेचुरल जो ओवरफ्लो है वो होना चाहिए। ये उन्होंने पोइट्री के बारे में कहा था। Wordsworth belong to group of Tory, वो टॉरी ग्रुप से बिलोंग करते थे। टॉरी ग्रुप कौन थे? वो किंग को सपोर्ट करते थे और वो किसको सपोर्ट नहीं करते थे? वो विग्स को नहीं करते थे। ऑलराइट, तो अगर आप रेस्टोरेशन पीरियड में देखेंगे तो आपको ये सारी स्टोरी समझ में आएगी। तो हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर भी जरूर एक बार देखिए। About this, about first publication of lyrical ballads, Wordsworth declared material of the poetry can be found in every subject which can be interest of human mind. Robert Browning has condemned Wordsworth in his poem The Last Leader. देखो यहाँ पे जो रॉबर्ट ब्राउनिंग है उन्होंने उनको कंडेम किया था। उन्होंने Wordsworth को ये मान के चले थे कि उन्होंने अपना, वो रॉयलिस्ट बन गए थे, ठीक है। Leader because Wordsworth assisted the post of poet of laureate. अभी हमने देखा था कि टॉरी वो बन गए थे, ठीक है, तो टॉरी थे, टॉरी थे मीन्स वो रॉयलिस्ट थे, ठीक है, तो रॉयलिस्ट बाद में बने, तो इसलिए ये कहा गया कि उन्होंने मतलब एक तरह से अगर बहुत ही कॉमन लाइफ में बोले तो कहेंगे कि वो चमचागिरी बोलते हैं जैसे ना, ठीक है, उसके चक्कर में उनको मिला था पोइट लॉरेट और इसलिए रॉबर्ट ब्राउनिंग उनसे खुश नहीं थे। रॉबर्ट ब्राउनिंग का कहने का मतलब था कि तुम्हें मिल गया पोइट लॉरेट और तुम बन गए रॉयलिस्ट, इसलिए उन्होंने एक पोएम लिखी थी द लास्ट लीडर, ठीक है, सॉरी ये लास्ट नहीं है, लॉस्ट है एक्चुअली, ओके, तो टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। तो ये है आपका लॉस्ट लीडर। तो उन्होंने कहा था कि आप क्या हो गए, एक जो लीडर है जो खो गया है। क्रिटिसिज्म ऑन Wordsworth, जो क्रिटिसिज्म ऑन Wordsworth है काफ़ी चीज़ों में हुआ है। Tennyson Tennyson quotes to Wordsworth, he has uttered nothing base. जो टेनिसन ने कहा था कि he has uttered nothing base, उन्होंने कुछ भी बुरा नहीं कहा, means he has said everything good, और सब कुछ अच्छा कहा। और ब्राउनिंग ने कहा था for a handful of silver he felt us, नहीं है बल्कि ये है आपका left, okay, he left us, उन्होंने हमें कुछ सिल्वर के लिए छोड़ दिया। जैसे अभी हमने देखा था इस पोएम में the lost the lost leader, ये जो उनका वर्क था, इसमें उन्होंने कहा है कि उन्होंने हमें कुछ हैंडफुल सिल्वर के लिए क्या कर दिया, हमें छोड़ दिया। Wordsworth called grand Lama of lake, उन्हें ग्रैंड लामा ऑफ लेक भी कहा जाता है। ये क्वेश्चन बनेगा, grand grand lama of lake किसे कहते हैं। Shelley criticised to Wordsworth moral eunuch, और जो शैली थे उन्होंने उनको बहुत ही हार्ड वर्ड यूज किया था, उन्होंने उनको मॉरल यूनक कहा था। ऑलराइट, So Shelley and Byron mocked Wordsworth simple and dull. और यहाँ पे फिर से there are so many mistakes, means in typing mistakes, alright. So dull, simple and dull उन्होंने कहा था, D U double L, alright, not so many but three four mistakes are there. तो ये उनकी क्रिटिसिज्म हुई थी। अब हम बात करें फेमस लाइंस एंड कोटेशंस की, तो वन देख लेते हैं, वन और टू, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। I think all the poems अगर हम सारे देखें तो वन बाय वन हम पोएम्स दूसरी वीडियो में देख सकते हैं, okay, because there are so many works and so many things are there. तो पूरी पीडीएफ हम करेंगे डेफिनेटली, जैसा मैंने प्रॉमिस किया था कि Wordsworth का जो वर्क है, सॉरी, जो Wordsworth के सारे वर्क्स हैं उन्हें हम डिस्क्राइब करेंगे। बट ये जो वीडियो है ऑलरेडी वन आवर की हो चुकी है, तो होपफुली कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई कोई थम्स अप कीजिए, शेयर कीजिए with others, and in case you want notes you can contact me on WhatsApp. Thank you for watching, see you in next video.